हर साल हमारे देश में आ रही हैं, तो जब से मोदी जी की सरकार बनी है, 2014 से अब तक कितने लाखों करोण रुपे का घोटाला हुआ है, और वो लाखों करोण रुपे सीधे सीधे अडानी कंपनी के पास गए हैं। यही कारण है आपको याद होगा कि 2014 में जब मोदी जी प्रधान मंत्री बने थे, उस समें अडानी गुरुप की जो संपत्ती थी, वो सिर्फ 8000 करोड थी, और वो ही अडानी गुरुप की संपत्ती 2022 में 23 लाख करोड, मतलब की 64 गुनी हो गई। अभी सौरग जी ने भहुत विस्तार से हमें समझाया कि किस तरह इस कोईले स्काम में, जिसकी रिपोर्ट कल Financial Times में निकली है, कोईले का प्राइस इन्फलेट किया जा रहा है। वो ही शिप जब उन अडानी के मुंद्रापोर्ट पे पहुँची, तो उस शिप के कोईले की कीमत 36 करोड थी। तो आप सोचिए कि एक शिप पे जब इतना 20 करोड का घोटाला किया गया, वो 20 करोड सीधे सीधे अडानी के पास गया, तो ऐसी हजारों लाखों कोईले की शिप हर साल हमारे देश में आ रही हैं, तो जब से मोदी जी की सरकार बनी है, 2014 से अब तक कितने लाखों करोड रुपे का घोटाला हुआ है, और वो लाखों करोड रुपे सीधे सीधे अडानी कंपनी के पास गया है, यही कारण है आपको याद होगा कि 2014 में जब मोदी जी प्रधान मंत्री बने थे, उस समें अडानी गुरुप की जो संपत्ती थी, वो सिर्फ 8,000 करोड थी, और वो ये अडानी गुरुप की संपत्ती, 2022 में 23,00,00,00 करोड मतलब की 64 गुनी हो गई, यह आपका और मेरा पैसा है, जो हम बिजली के बिल के रूप में देते हैं, हमारी खून पसीने की गाली कमाई है, जो मोदी जी की वदा से सीधे सीधे अडानी गुरुप के पास जा रही है, बाकी सब पे ED, CBI, सबकी रेड होती है, सबकी तैकिकात होती है, अडानी गुरुप के उपर अभी तक कोई तैकिकात क्यों नहीं हो रही है, आज हमारी मांग है कि अडानी गुरुप की छानवीन होनी चाहिए, और ये जो एक्स्ट्रा पैसा है, जो हमारा और आपका पैसा है, जो अडानी के पास गया है, वो पैसा मोदी जी हमें वापस दिलवाएं, पंद्रा लाग तो अभी तक वापस नहीं आए, लेकिन जो अडानी के पेट में हमारा एक्स्ट्रा पैसा गया है, वो अब हमें सब को वापस चाहिए,